पीर्शा, जलन, वेश, ये हमारे सबसे बड़े शत्रू हैं। क्यों? चुकि हमारे सबसे बड़े शत्रू वो होते हैं, जो हमें सबसे अधिक हानी पहुचाएं। और हमारी सबसे बड़ी हानी होती है, समय की हानी। सब के पास, जीवित रहने का एक सीमित समय होता है, कोई भी सदा अमर नहीं रहता है। जलन और द्वेश के कारण, हम जो समय अपने विकास और प्रगती में लगा सकते थे, वो समय हम उसके विशय में सोचने में लगा देते हैं, जिससे हमें इर्शा है। जलन की अगनी, शत्रू से अधिक स्वयम को जलाती है, तो अपने जीवन को धुआ बना देना, क्या उचित है। किसी की प्रगती को देख का, अपने मन में इर्शा और जलन आने से उचित, क्या ये नहीं होगा, कि हमारे कारण किसी के होटों पर मुस्कुराहट आए। एक बार अपने मन से जलन को निकाल के तो देखिये, अपने आप को बहुत उचा पाएंगे, और समझ में आएगा, कि इस इर्शा के कारण हमने क्या क्या खो दिया है। विश्वास, ये केवल शब्द नहीं, ये वो नीव है, जिस पर मनुष्य का जीवन टिका हुआ है। किन्तु आज, या तो हम किसी पर अविश्वास करते हैं, या फिर किसी पर अंध विश्वास। दोनों ही परस्थतिया खातक होती हैं। चुकि जहाँ अविश्वास हमारे मन में भै और असुरक्षा को जन देता है। वहीं अंध विश्वास आकरोश को। तो प्रश्वास ये उठता है कि विश्वास की परिभाशा क्या है। विश्वास की परिभाशा जाननी है तो अपने मन से पूछिए। पहले स्वयम पर विश्वास कीजिए। कि आप इस संसार के सबसे महत्वपून व्यक्ति हैं। और ये विश्वास आपको अपनी शक्ति का ग्यान करवाएगा। और शक्ति अपने उत्तर दायत्व का। और फिर अपने आप लक्ष मिल जाएगा। मार्क मिल जाएगा। गर्ब, अभिमान और अहंका। ये तीनों सुनने में एक जैसे लगते हैं। परन्तु तीनों का अर्थ भिन्न होता है। और परिनाम भी। तीनों का आरम प्रेम से होता है। स्वयम से प्रेम। परिश्रम हमारे मन में गर्व को जम देता है। और सफलता अभिमान जगाती है। यहां तक ठीक है। परन्तु जब ये भावना अहंकार बन जाती है। तब वो समस्या बन जाती है। चूकि सबसे बुरा अन अहंकारी का ही होता है। परन्तु मनुश्य के लिए पहेली यही है। कि पहचाना कैसे जाए। जग गया है। और उसका दमन अवश्यक है। इसका उत्तर मैं नहीं। आपका मन देगा। जब तक आप स्वयम से प्रसन है। जब तक आप सबसे उचा उठने का प्रयास कर रहे हैं। तब तक ठीक है। परन्तु जब आपके मन में दूसरों को नीचा समझने का भाव आ जाए। तो सावधान हो जाईए। चुकि यही अहंकार है। जो वास्तव में आपको हीन कर रहा है। मनुष्य का मन स्वभाव से ही चंचल होता है। अब बालकों को देखो। माता पिता कहेंगे कि नदी के पास मत जान। वन में मत खेलना। तो अवश्य वो वही करेंगे, जिसके लिए उन्हें मना किया गया हो। बंधन को तोड़ने का जो रुमाज है, वो मनुष्य के मन को सदा ललचाता है। परन्तु बंधन और मर्यादा में बड़ा अंतर है। कभी-कभी बंधन तोड़ना उचित होता है। परन्तु मर्यादा तोड़ना नहीं। चाहे वो फ्रेम की हो। शत्रता की हो। या फिर अथित्थी की हो। फिर ये प्रश्न उठता है कि मर्यादा है क्या। हमें कैसे भान हो कि किस सीमा को हमें पार नहीं करना चाहिए। जैसा व्यभार आप किसी दूसरे से अपने लिए चाहते हैं। वास्तविक्ता में वही आपकी भी मर्यादा है। जो सीमा आप किसी दूसरे को पार नहीं करने देना चाहते हैं। वही सीमा आपकी भी है। जिस दिन से आप अपने मन से ये प्रश्न करना प्रारम कर देंगे। तब से ना आप से कोई मर्यादा भंग होगी ना ही कोई अपराद होगा। कदाचित इसे लिए कहा जाता है कि जब आपका मन नियंतरन में हो तो आपके हिदय के साथ साथ नीश्वर आपके मन में भी वास करता है। जिससे आप अपने मर्यादा का प्रश्न पूछोगे तो वो कभी अनुचित उत्तर नहीं देता। मनुष्य एक जीव होते हुए भी शेश जीवों से भिन्न हैं। क्यों? कारण मनुष्य जीवन समाप्त होने के पस्चाद भी जीना चाहता है। और इसका केवल एक ही मार्ग है। समान जो मनुष्य के मृत्यों के पस्चाद भी जीवित रहता है। उस समान को पाने के लिए मनुष्य वर्शों, प्रयास और परिश्रम करता है। और ऐसे में शत्रू के लिए सबसे सरल लक्ष बन जाता है आपका समान। हम अपने शत्रू का अपमान करके उसके वर्षों से कमाय सम्मान को छिन भिन कर देना चाहिए परंतु कर्म करने से पूर परिणाम पर एक बार विचार अवश्य कर लीजेगा वर्षों से संचित शत्रू के मान को भंग करके आपको संतोश अवश्य मिल सकता है परंतु वो शत्रू अपने जीवन के शेश हर पल को उस अपमान के प्रति उत्तर में लगा देता इसलिए सावधान रहे किसी का अपमान करना स्वैम आपके लिए भी हानिकारक सिद्ध हो सकता है क्या कर रहा हूं मैं? इस अगनी को शान्द करने का प्रयत्न कर रहा हूं मैं परंतु एक अगनी दूसरी अगनी को कभी शान्द नहीं कर सकती वो उसे और अधिक प्रजुलिधी करती है अपमान से जन्म लेने वाली अगनी का प्रतिकार प्रतिशोद नहीं हो सकता चुकि प्रतिशोद की अगनी अपमान की अगनी से अधिक प्रचंड होती है तो उसका त्रान क्या है? उत्तर चाहिए मैं दिखाता हूं ये लकड़ी है शान्ती की, हंडी, गीली अपमान की अगनी से त्राण पाने का मार प्रतिशोध नहीं शान्ती है, स्वयम का विकास अपने आप को इतना बड़ा बना लो कि आपका शक्त्रू आपका अपमान करने का प्रयास ही ना कर पाए अन्य था यदि आप प्रतिशोध चाहते हैं, शक्त्रू भस्म चाहते हैं तो स्वयम को भी जलना होगा चुकि प्रतिशोध की अगनी स्वयम को भी जलाती है और ऐसा आप कदाप ही नहीं चाहेंगी है ना मनश्य बिना मित्र और मित्रता के सुख पूर्वक नहीं रह सकता बालक हो या व्रिद ग्रहस्त हो या ग्रह त्यागी सन्यासी कवी हो या युद्धा बिना मित्रों के किसी का जीवन नहीं चल सकता यदि ये संबंद इतना आवश्यक और शक्तिशाली है तो उसके उत्तरदाइद्व भी आवश्यक हो जाते हैं परन्तु प्रश्ण ये उड़ता है कि मित्र कौन होता है आप कहेंगे कि मित्र वो होता है जो सदा हमारा साथ दे हमारे सुख में आनंद मनाए हमारे दुख में हमारा सहारा बने हमारे विरोधियों का शक्त्रू हो जाए वो यही न परन्तु क्या वास्तविक्ता में मित्र की पहचान यही होती है मित्र के लिए आवश्यक है कि आवश्यक्ता पढ़ने पर वो आपका विरोध करें यदि आप सच्चे मित्र हैं, यदि आपका मित्र मुर्तवर्ष, जान भूच कर या किसी कुचक्र में फसकर कोई अनुचित कार करने जा रहा है तो आपका कर्तव बनता है कि सबसे पहले आप उसे वो कार करने से रोके, उसका विरोध करे चुकि यदि मित्र ने कुछ अनुचित किया, तो आप भी स्वयम को अप्यश का भागिदार बनने से नहीं रोक पाएंगे कभी किसी के यहां अत्थी बनकर गए हो, क्या आप एक्षाय होती हैं आपकी, कि आपका स्वागत हो, सम्मान हो यही न, अवश्य, कि आपका सत्कार करने वाला मन से ऐसा कर रहा है, या उसके मन में कोई खोट है कहीं वो धूर्थ तो नहीं, चुकि धूर्थ का सत्कार भी विनाशकारी ही होता है फिर से एक प्रशन उड़ता है, कि धूर्थ को पहचाने कैसे कभी सर्प को देखा है, उसके निकट जाओ तो फुपकारता है तूर रहने की चितावनी देता है और यदि वही सर्प आपके निकट आकर नृत्त करने लगे तो विचित्र नहीं लगेगा आपको लगेगा ना उसी प्रकार, किसी के स्वभाव में यही विचित्रता आना धूर्थता का लक्षन है दूर्थता से आपको ठगने वालों का भी सबसे बड़ा लक्षन यही होता है कि वो आप से अपने स्वभाव के विपरीत व्यवहार करते है जो आप से अधिक मीठी बाते करे और अत्यधिक विनय दिखाए तो उससे सावधान हो जाईए चुकि मित्र दिखावा नहीं करते और अत्यधिक प्रेम का दिखावा करने वाले मित्र नहीं होते अतिविनयम धूर तस्या लक्षनम जन से लेकर जीवन पूर्ण होने तक हम आगे बढ़ने का स्वपन देखते हैं नए नए लक्ष पाने का प्रयास करते हैं परन्तु जीवन में सदैव आगे बढ़ना भी ठीक नहीं होता अब आप कहेंगे कि ये ग्वाला हमें कौन सी उल्टी-पट्टी पढ़ा रहा है परन्तु सीधे जाने का मार्क कभी-कभी उल्टी सीख से ही आता है कभी-कभी आगे बढ़ने से अधिक अवश्यक हो जाता है रुक जाना, स्वयम पर विराम लगाना अच्छा स्वास्त पाने के लिए भोजन करने से अधिक महत्वपूर्ण होता है कि आप कभ भोजन करना रोक देते अच्छा संबंध बने उसके लिए अवश्यक होता है कि आप कभ अधिक हस्तक शेप करना रोक देते और नाश से बचने के लिए आवश्यक है कि कब आप अपने पग को रोक लेते हैं तो आगे बढ़ने के विज्ञान में कब रुकना है ये ग्यान बहुत ही आवश्यक है चुकि कभी कभी विनाश की गर्द हमसे केवल एक पग आगे होती है और उससे हमें बचा सकते हैं हमारे रुके होए बग चाह मनुष्य के जन्म लेते ही उसके मन में जन्म ले लेती है चाह जीवित रहने की फिर प्रेम की फिर आनंद की फिर सफलता की परंतु सबकी चाह पूर्ण नहीं होती हर एक के पास अपनी चाह ना पूरी कर पाने के सैंकडो कारण होते हैं अपना लक्ष ना पूर्ण कर पाने के सहस्त्र बहाने होते हैं और हम ये जान ही नहीं पाते की कब हमारी आसफलता के कारण हमारे ना प्रयास करने के बहाने बन गए हम जो चाहते हैं उसे ना पा सकने का कारण ये कभी नहीं होता कि अवरोध बड़ा था कारण ये होता है कि हमारा प्रयास छोटा था कभी कुए से पाने निकाला है तो अवश्च देखा होगा कि कोमल रेशो से बने हुई रस्सी भी कठोर पाशान पर अपने निशान छोड़ जाती है और हर बड़ता निशान उस पाशान को और दुर्बल बना देता है उसी प्रकार हमारा हर प्रयास हमें हमारे लक्ष के और पास ला सकता है तो असफलता का कारण बाधा नहीं प्रयासों की कमी प्रयास कीजी फिर देखिए आप जो लक्ष चाहेंगे वो मिल जाएगा मनुष्य का मन बहुत ही चंचल होता है इसलिए कभी कभी कुछ नया कार प्रारंब करने से पूर हमारा मन संशय से घर जाता है और ऐसे समय में हम प्रयास करने से पीछे हड़ जाते हैं और इन सब का कारण है स्वयम पर अविश्वास द्रण निश्चे की कमी हम जिन्हें उची द्रिष्टी से देखते हैं जिन्हें अपना आदर्श मानते हैं उनके जीवन में गहराई से देखिएगा केवल एक ही अंतर पाएंगे निश्चे का अंतर ये निश्चे ही है जो हमारी प्रतिभा को धार देता है हमारे प्रयासों को शक्ती देता है ये निश्चे का अंतर ही तो है कि एक मनुष्य सागर की गहराई में जाकर मोती ले आता है और दूसरा हार मान कर किनारे पर बैठ जाता है तो हार तब नहीं होती जब आपका प्रतिवन्दी आपसे जीत जाए हार तब होती है जब आप ना लड़ने का निश्चे कर लेते इसी लिए यदि मार्ग बंध हो जाए तो उसे खोलने का प्रयास करो और यदि मार्ग ना खुला तो भी अपने प्रयासों से नया मार्ग बना लोगे हमारे जीवन का मूल आधार है करुना करुना क्या है करुना दया नहीं करुना वो भाव है जिससे हम दूसरे की समस्या को समझते हैं उसकी कटनाई को अनुभव करते हैं इस संसार में सारे संघर्षों का मूल है एक दूसरे की परस्थिती को ना समझना और इस समस्या का हल है करुना करुना किसी पशु पक्षी के प्रती हो या किसी मनुष्य के प्रती ये आपके जीवन में कलेश और संघर्ष जैसी भावनाओं को दूर रखती है और जिस दिन आप दूसरे को करुना की दृष्टी कोंड से देखेंगे आपको उसकी समस्या समझाएगी और उसे आपकी और उस दिन हर संघर्ष का अंत हो जाएगा परिवर्तन श्रिष्टी का नियम है परन्तु किसी ना किसी कारणवश हम स्थिर हो जाते परिवर्तन का विरोध करने लगते और इसलिए हमारे विचार तलाब के ठहरे हुए जलकी भाती हो जाते मैले हो जाते यदि इस जलकी भाती निर्मल रहना है स्वच्छ रहना है तो बहना सीखिए समय के साथ चलना सीखिए परिवर्तन का स्वागत करना सीखिए पता है इस हरी महंदी में लाल रंग कैसे आ जाता है कश्ट सहका लाल चटकता रंग चाहिए तो इन महंदी के पत्तों को पीसना पड़ता है बार बार प्रहार करने होते हैं उसके पच्चाद इसे पानी में मिश्रित करना होता है तब जाकर ये ललनाओ का श्रिंगार बनती है स्वर्ण के साथ भी यही है जितना तपता है उतना शुद्ध होता है और नग तो आप सभी को भाते है न हीरा भी पहले कोईला होता है भरा के भीतर का ताप सहकर उसका दबाव सहकर इसके भीतर ये चमक आती है आप समझ रहे हैं ना मैं क्या कह रहा हूँ जितना आप कठनाईयों से जूझेंगे आपका व्यक्तित्व उतना ही निखरेगा कठनाईयों की भट्टी में जितना तपेंगे आपका चरित्र उतना ही निखरेगा तो अगली बार जब आपके समक्ष कोई समस्या आए तो घवराईये मन उससे लड़ जाए चुकि हर समस्या हमें कुछ नया सिखा कर जाती है मनश्य है न हम भए तो लगे गए भए धन हानी का हो या मान हानी का आप भए को बुरा समझते है न भए हानी का रख हो सकता है परन्तु लाब दायक भी सोचिये किसी अनुचित कार के परिणाम कब है क्या आपको वो कार करने से रोक नहीं लेता रोकता है परन्तु अनुचित कार हो जाने के पश्चार उसे संसार के समक्ष ना लाने देने का भय हमें एक के पश्चार दूसरी भूल करने पर विवश करता है प्रयास करके हम अपना सम्मान पचा अवश्य लेते परन्तु भविश्य में इसके परिणाम हयंकर सिद्ध हो सकते हैं इसी लिए कोई भी कार करने से पूर उसके परिणाम को जानना जितना अवश्यक होता है उतना ही अवश्यक होता है कोई भूल हो जाने के पश्चार उसे तुरंट स्विकार कर लेना आप जिनसे प्रेम करते हैं सदा उनके समीप रहना चाहते हैं नहीं चाहते कि कभी अपनों से दूर होना पड़े बिछड़ना पड़े परन्तु एक समय के पश्चार अपनों से दूर हो जाना उन्नती के लिए अवश्यक है आप माता पिता हैं यदि आप अपनी संतान के जीवन के हर पक पर उनका मार्क दर्शन करते रहेंगे तो आपकी संतान स्वैम मार्क चुनना कैसे सीखेगी? मार्क के काटों से स्वैम को बचाना कैसे सीखेगी? इसे लिए एक समय के पस्चार अपनों से बनाए गई दूरी सदा लाव दायब रहती है सूर उदर से ठीक पूर रात्री तनिक अधिक गहरी और गाड़ी हो जाती है इसी प्रकार एक नए प्रारम से पूर्व मन पर, सोच पर, विचारों पर अंधकार छा जाता है मानव मन जो ठहरा, दुविधा आहे जाती है क्या आगे जो होगा वो शुब होगा? क्या जीवन में जो हम पीछे छोड़ाएं हैं वो कहीं भूल तो नहीं ऐसे में क्या करना चाहिए? केवल एक उपाएं आगे बढ़ें चुकि आगे बढ़ने के लिए हमें अपने पाउं से उस धरा को ढखेलना पड़ता है जिस पर हम खड़े हैं जहां मार्ग ना हो वहां लक्ष नहीं भूलना चाहिए बस एक नया मार्ग बनाने का परिश्रम करना चाहिए चुकि नया मार्ग बना तो लक्ष मिलेगा ही और यदि लक्ष नवनिर्मान का हुआ तो मार्ग भी बनेगा शांती किसे नहीं चाहिए मानव युद्ध भी शांती के लिए ही करता है और संधी भी आप मैंसे कुछ कहेंगे कि आगे बढ़ने के लिए सदा संघर ठीक नहीं होता संधी का मार्ग ठीक है क्योंकि शक्ति शाले को परास्त करने के लिए हमारी भी शक्ति का शय होता है वो शक्ति जिसे हम विकास में लगा सकते है परन्तु शक्ति शाली से मित्रता करने से पूर क्या ये जान लेना उचित नहीं कि शक्ति शाली का मनतव ये क्या है कही उस संघर्ष से बचकर हम एक बड़े उत्पात को तो जन नहीं दे रहें चुकि सर्प से मित्रता आपको शान्ती नहीं देती अपितु सर्प को अफसर देती है कि भविष्य में वो आप दख सके गनित भी कैसा महान विशय है ना रिन और रिन मिल जाए तो धन बन जाते परन्तु अंक गनित और जीवन के गनित में बड़ा अंतर है बुरे से बुरा मिल जाए तो कभी अच्छा सिद्ध नहीं हो सकता यदि दो गुरे संधी कर तो वो अधिक भयंकर सिद्ध होते हैं ऐसे में उनकी मित्रता का उनकी संधी का विच्छेद आवश्यक है चाहे वो किसी भी भाती हो यदि खूटा धर्ती में फस जाए तो सदा खूटे पर प्रहार नहीं करते कभी-कभी धर्ती को भी खोदना पड़ता है इसी लिए फ्रेश्ट यही है कि संधी करने से पूर विचार कर लिया जाए यदि परिणाम भयंकर दिखे तो उस से उसका विच्छेद कर दिया जाए कर्म हमारे जीवन का एक अभिन भाग है कर्म सभी करते हैं परंतु क्या कर्म करने से पूर एक बार विचार करते हैं क्या सोचते हैं कि प्रतेक्रिया की प्रतेक्रिया अवश्य होगी और हो किसी और कर्म किसी और भल को जन देखी ये जुला एक बार जुलाओ तो लौट कर अवश्य आएगा उसी प्रकार हमारे कर और उसके फल लौट कर आते हैं हल से स्मरण हुआ इस प्रिक्ष के आप बड़े मेथे हैं कर दो लौट कर दो दो लौट कर दो लौट कर दोदिए